हवाओं की क्या औकात जो चिरागों से टकराए, चिरागों से ये सारा जहां रोशन है। हेलो बच्चा लोगों, वेलकम टू Punjab Classes. आप भी रोशन करना चाहते हो अपनी ज़िंदगी को? कैसे करोगे? कुछ ना कुछ सीख के, कुछ ना कुछ नया करके। आज के इस वीडियो में हम कुछ सीखने वाले हैं। क्या सीखने वाले हैं? Limit का टॉपिक लेंगे, कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे और सीखेंगे किस तरह से कम टाइम में जो मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चंस भी हैं उनको सॉल्व करें। रोशनी अपने आप हो जाएगी जब आप कुछ नई चीज़ सीखोगे। तो चलते हैं वीडियो पे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कुछ इलस्ट्रेशन लूंगा, कुछ एग्जाम्पल लूंगा जिसमें हम देखेंगे कि उनका आंसर क्या आएगा। ये मैं पहला क्वेश्चन लेता हूं जो कि है Limit का question, limit of a function. एक ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन दी है हमें और नीचे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है। 1 minus cos four x by x square limit x approaches to 0। Solve करना है हमें। इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा दैट इज 8। एक और एग्जांपल लेता हूं, 1 minus cos five x by sine square x, इसका आंसर क्या आएगा? दैट इज 25 बाय 2। एक एग्जांपल और लेते हैं, 1 minus cos seven x by x sine x, x again approaches to 0, इसका आंसर क्या आएगा? 49 बाय 2। आप सोच रहे होगे कि सर को तो आंसर पहले से पता है क्योंकि क्वेश्चन भी सर ने ही बनाए हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं। जितने कम टाइम में मैंने इनके आंसर्स लिखे हैं उतने कम टाइम में ही आप भी लिख सकते हो, लेकिन कुछ सीख के, कोई नया कॉन्सेप्ट, कोई नया मेथड क्या है वो देखते हैं। So let's go to the concept. So the concept is, the concept is limit x approaches to 0, 1 minus cos mx by x square. इसकी वैल्यू क्या आएगी? इसकी वैल्यू हमेशा आती है m square by 2। बच्चों यहां पे वेरिएबल क्या है? वेरिएबल x है। x 0 को अप्रोच कर रहा है और ये Limit हमारी क्या है? 0 बाय 0 फॉर्म की Limit है। अगर आप x को 0 पुट करोगे यहां पे क्या बनेगा? It will become limit 1 minus cos of m into 0 will become 0 by 0 square, x approaches to 0. Cos 0 1 होता है, 1 minus 1 by 0 square 0, that is 0 by 0. ये 0 by 0 फॉर्म की Limit है, तो इसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी? M की फॉर्म में आएगी। यहां x के साथ जो टर्म है m, उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2।
कैसे आएगा ये रिजल्ट? ये रिजल्ट आता है लिमिट के एक बहुत बेसिक रिजल्ट को यूज करते हुए, that is limit sin x by x, x approaches to 0 is equal to 1, and also trigonometric का फॉर्मूला मल्टीपल एंगल्स का 1 minus cos 2x is equal to 2 sin square x। तो इन दोनों चीजों को यूज करके हम ये रिजल्ट ऑब्टेन कर सकते हैं। और जब ये रिजल्ट हमें पता चल चुका है, इसको अब हम डायरेक्टली हमारे क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि मैंने किया था जो अभी क्वेश्चंस हमने देखे थे। मैं उन क्वेश्चंस पे वापस जाता हूं। हमारा पहला क्वेश्चन था limit x approaches to 0 1 minus cos 4x by x square. यहां पे m का वैल्यू कितना है? 4। तो मैंने क्या करना है उस फॉर्मूला में, मैं m का वैल्यू 4 पुट कर देता हूं। 4 square by 2 that is 16 by 2। तो हमारा आंसर कितना आ गया था? 8 आ गया था। सिमिलरली नेक्स्ट एग्जांपल में क्या हुआ था? नेक्स्ट एग्जांपल में 1 minus cos 5x by sin square x, x approaches to 0। यहां पे x square की जगह पे क्या है? sin square x है। तो एक एडिशनल स्टेप हम लोग कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? यहां पे मैं x square से मल्टीप्लाई कर देता हूं और x square से डिवाइड कर देता हूं डिनोमिनेटर में। और जैसा कि मैंने अभी बताया limit sin x by x, x approaches to 0 कितना हो जाएगा? 1 हो जाएगा। तो ये वाली लिमिट हमारी क्या हो जाएगी? 1 हो जाएगी। और ऊपर वाली जो एक्सप्रेशन है वो हमारे पास क्या बची रह जाएगी? That is 1 minus cos 5x by x square. अब यहां पे m का वैल्यू कितना हो गया? 5। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा बच्चों? 25 by 2। सिमिलरली थर्ड एग्जांपल में क्या हुआ था? 1 minus cos 7x by x sin x। हमें यहाँ, यहाँ नीचे फिर से x square चाहिए, यहाँ x sin x है, तो हम यहाँ पे भी एक स्टेप कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? यहाँ पे हम x से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं डिनोमिनेटर में sin x by x। तो ये वाली वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी? 1 हो जाएगी। और यहाँ पे अब m का वैल्यू कितना हो गया? M 7 हो गया। तो हमारा आंसर कितना आ गया? 49 by 2, that is 7 square 49 by 2। तो इस रिजल्ट को, इस कॉन्सेप्ट को, इस ट्रिक को यूज करके ये वाले क्वेश्चंस जो हमारी 0 बाय 0 फॉर्म के होते हैं और 1 माइनस कॉस ऑफ एक्स के साथ कोई भी वैल्यू लगी हो सकती है, 2 3 5 7, नीचे एक्स स्क्वायर ही होना चाहिए, एक्स स्क्वायर नहीं होगा तो इस तरह से हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे एक्स स्क्वायर और हमारा आंसर एक सेकंड दो सेकंड के अंदर हम लोग आंसर देख सकते हैं इसका। आगे चलते हैं, कुछ और एग्जाम्पल्स देखेंगे। ये कुछ इलस्ट्रेशन दिखाई मैंने आपको और कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। JEE main, JEE advanced में कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो एग्जाम्पल्स पे पता लगेगा किस तरह के और क्वेश्चंस को हम लोग इस कॉन्सेप्ट से, इस ट्रिक से, इस मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। So I take an example.
Let's say limit x approaches to 0 1 minus cos 2x into sin 5x by x square sin 3x। बच्चों अब ये क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है, जो कॉन्सेप्ट हमने अभी सीखा है उसको यूज करते हुए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमारा स्टेप क्या होना चाहिए, जो हमारी वो एक्सप्रेशन थी 1 minus cos m x by x square वाली, पहले तो उसको अलग कर लो। तो हमने ये पार्ट अलग कर लिया। अब हमारे पास है sine five x by sine three x, इनको हम अलग कर लेते हैं। एक स्टेप और चलते हैं आगे, यहां पे मैं अब इसको लिख लेता हूं 1 minus cos two x by x square, sine five x into sine three x. यहां पे अब हम क्या करते हैं, x से मल्टीप्लाई कर देते हैं डिनोमिनेटर में और इसके डिनोमिनेटर में x से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि यहां हम फिर अप्लाई करेंगे सबसे बेसिक रिजल्ट trigonometric limits का, sine x by x, x approaches to 0 is 1। अब यहां पे लेकिन 5x है, तो यहां पे भी मेरे पास क्या होना चाहिए, 5x होना चाहिए। तो मैं यहां 5 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, बैलेंस करने के लिए यहां 5 से मल्टीप्लाई कर देता हूं। सिमिलरली यहां पे हमारे पास 3x है, दिस एक्सप्रेशन इज 3x, तो यहां 3x होना चाहिए। बैलेंस करने के लिए मैं यहां 3 से मल्टीप्लाई कर देता हूं। अब ये दोनों limits क्या हो जाएंगी, both of these limits, these will become 1, this will become 1, this will become 1, और हमारे पास क्या बचेगा, 5/3। और अब बाकी का पार्ट क्या रह गया, 5/3 limit x approaches to 0 1 minus cos 2x by x square. आगे चलते हैं, सो हमारे पास आ गया that is 5/3 limit x approaches to 0 1 minus cos 2x by x square. अब इसको हम कंपेयर करें हमारे उसी रिजल्ट से जो आज हमने सीखा है, उसी कॉन्सेप्ट से, 1 minus cos m x by x square, m square by 2, तो यहां पे m का वैल्यू कितना हो जाएगा, यहां पे m का value you can clearly see is 2, तो ये बन जाएगा हमारे पास 5/3 2 square by 2, that is 5/3 times 4 by 2, that is 5/3 into 2। तो हमारा आंसर कितना आ गया बच्चों, दैट इज 10/3। तो जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा है उसी को अप्लाई करते हुए और बेसिक ऑफ द limits को यूज करते हुए हमारा क्वेश्चन बहुत कम टाइम में सॉल्व हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन करते समय टाइम ज़्यादा लग रहा है, लेकिन जब आप सॉल्व करोगे तो बहुत कम टाइम में सॉल्व हो जाएगा। और देते हैं question, let's take the next example, 1 minus cos 2x into 3 plus cos x by x tan 4x। इसमें भी हम यही स्टेप्स अप्लाई करेंगे। सबसे पहले क्या करते हैं, 1 माइनस cos 2x वाली एक्सप्रेशन को अलग कर लिया, 3 प्लस cos x वाली एक्सप्रेशन को अलग कर लिया। यहां पे हमारे पास x इंटू tan x है, मैं ये tan x को tan 4x को सेपरेट कर देता हूं x से।
और अब हम एक रिजल्ट और यूज करेंगे, limit x approaches to 0 tan x by x, ये भी क्या होता है, 1 होता है। तो मैं यहाँ पे x से डिवाइड कर देता हूं, बैलेंस करने के लिए मैं यहाँ x से मल्टीप्लाई कर देता हूं ताकि यहाँ x स्क्वायर आ जाए। जो हमने आज रिजल्ट किया है उसमें यहाँ डिनोमिनेटर में हमेशा x स्क्वायर होना चाहिए। Now one more thing we will do, tan x के यहाँ पे 4x है tan के साथ, तो यहाँ पे भी 4 होना चाहिए, तो मैं यहाँ 4 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देता हूँ। तो ये लिमिट मेरे पास क्या बन जाएगी, ये एक्सप्रेशन क्या बन जाएगी, 1 बन जाएगी। Tan x by x, x approach to 0 is also 1। यहाँ पे सेम एक्सप्रेशन होना चाहिए और x 0 को अप्रोच करना चाहिए, तो ये 1 बन गया। Okay, now moving ahead we are left with this expression 1 minus cos 2x by x square into 3 plus cos x, और यहां हमारे पास डिनोमिनेटर में 4 आ गया था, वो हम बाहर ले लेते हैं। आगे चलते हैं। So we will have now 1 by 4 times limit x approaches to 0 1 minus cos 2x by x square into 3 plus cos x। बच्चों अब ये वाला जो पार्ट है इसमें अगर हम x को 0 पुट कर दें, x को 0 पुट करने पे cos 0 कितना बन जाएगा, 1 बन जाएगा। तो ये एक्सप्रेशन क्या बनेगा, 3 प्लस 1 दैट इज ये बन जाएगा 4 हमारे पास। और यहां पे हम वही रिजल्ट अप्लाई कर देते हैं, m की वैल्यू 2 है, तो मेरा ये एग्जाम्पल सॉल्व होके क्या हो जाएगा, 2 स्क्वायर बाय 2, और इसकी वैल्यू कितनी आ चुकी है, इंटू 4। सिंप्लीफाई करते हैं, 4 से 4 कैंसिल हो गया, ये बन जाएगा 4 बाय 2, तो 2 हमारा answer
Answer comes answer comes out to be. So using this using concept again हमारा
हमारा आंसर इसका 4 आ जाएगा। This is a question of your previous year JEE mains. हमने जो आज रिजल्ट किया है अगर उसको अप्लाई करें तो ये क्वेश्चन हमारा 10 सेकंड से भी कम टाइम में सॉल्व हो जाएगा। सो आई होप आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समय लगा होगा और इस तरह के ट्रिग्नोमेट्रिक जो हमारे limits होंगे उनमें किस तरह से अप्लाई करना होगा आप देख सकते हैं। और इस तरह की प्रॉब्लम्स आने वाले लेक्चर में मिलेंगी आपको। और अब मिलेगा आपको आज का होमवर्क, जिसको कि मैं बोलता हूँ question of the day. So let's go to the question of the day, जो कि आप सॉल्व कीजिए और कमेंट्स में आंसर भेजिए। So let's go to the question of the day, which is, क्या होगा question of the day? Solve this limit, limit x approaches to 0 1 minus cos 3x by 1 minus cos 5x, और भेजिए इसका आंसर कमेंट्स में। आई होप आज का लेक्चर समय लगा होगा आपको, और आने वाले लेक्चर्स में भी आपके इस तरह की प्रॉब्लम्स मिलेंगी। limits के ही और टॉपिक से क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा, कुछ और नई कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा और रोशन करूंगा आपके जिंदगी को। और देखते रहिए Punjab Classes गुरविंदर सर के साथ। Thank you so much.